नमो नमः। सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादिहेतवे तापत्रय विनाशाय श्रीकृष्णाय वयं नुमः। श्रीमद् भागवत महापुराण। वो ज्ञान की गंगा में हम रोज, हम लोग रोज स्नान कर रहे हैं। तो चलो आज जैसे रोज हम स्नान करते हैं, ऐसे ज्ञान की जो गंगा है उसमें भी आज स्नान करते हैं। तो भागवत का एक श्लोक मैं पढ़ता हूँ, फिर उसके बारे में हम श्रवण करेंगे, फिर मनन करेंगे, फिर उसका जो अर्थ है उसको समझने की कोशिश करेंगे, जिससे अपने जीवन में कुछ न कुछ परिवर्तन और बदलाव आए और हम अपना जो स्वरूप तक पहुंच पाए। जो अपना जो स्वरूप को पा लेना इस संसार में, उससे बड़ी कोई उपलब्धि नहीं है। तो ऐसा मैं श्लोक पढ़ता हूँ। ये जो श्लोक है, मेन जो श्लोक है, फिर से ऐसे सुनिए। सच्चिदानंद रूपाय, ये भागवत का प्रथम श्लोक। सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादि हेतवे तापत्रय विनाशाय श्री कृष्णाय वयम नुमः। तो ये जो भागवत है, तो मैं पढ़ता हूँ, फिर उसका हम लोग विश्लेषण करते हैं। अन्य सभी साधन तोल में हल्के पड़ गए और अपने महत्व के कारण भागवत ही सबसे भारी रहा। यह देखकर सभी ऋषियों को बड़ा विस्मय हुआ। देखो, आश्चर्य हो गए जो ऋषि मुनि थे, आश्चर्य हो गए कि जितने भी साधन थे उसमें भागवत का जो साधन भागवत थे वो भगवत, तो भागवत की शक्ति बढ़ गई और विस्मय हुआ। उन्होंने कलयुग में इस भगवत रूप भागवत शास्त्र के ही पढ़ने सुनने से तत्काल मोक्ष देने वाले निश्चय किया। ऋषि मुनियों ने निश्चय किया कि कौन क्या उपाय करे जिसे अपना मोक्ष हो जाए। वो देखो, मोक्ष तीन प्रकार से होता है। एक तो आपकी जो तकलीफ है उससे आपको छुटकारा मिले, उसको मोक्ष बोलते हैं। फिर आपका जो शरीर है उसका जो तादात्म्य छूट गया, मैं अहम इदम शरीरम न अस्ति, मैं शरीर नहीं हूँ, मैं ब्रह्म हूँ, ये यदि प्राप्ति हो जाए उसी को जीवन मुक्ति बोलते हैं। और फिर मैं जन्म मरण वाला नहीं हूँ, ऐसा मैं जीव भी नहीं हूँ, जीवो ब्रह्मैव ना परा, मैं परब्रह्म परमात्मा हूँ, सर्वमेवं वासुदेव। तो स महात्मा आप जीवन मुक्ति कैसे पाले, ऐसा नहीं चाहिए। और सप्ताह विधि से श्रवण करने पर यह निश्चित भक्ति प्रदान करता है। पूर्व काल में इस दया परायण सनकादि ने देवर्षि नारद को सुनाया था। देखो कौन, अभी आज मैं आपको सुना रहा हूं, तो पहले किसने किसको सुनाया था? तो पूर्व काल में इसे दया परायण, देखो मैं भी आपसे प्रेम से ही सुना रहा हूं, मुझे भी लगता है कि चलो आप लोग सोशल मीडिया में इतना समय यूट्यूब माता को देते हैं, नैमिषारण्य में है, तो हो सके चलो ये भी नैमिषारण्य में आपका समय अच्छा पसार हो जाए। तो दयापरायण सनकादि ऋषि ने देवर्षि नारद को सुनाया था। यद्यपि देवर्षि ने पहले ब्रह्मा जी से मुख से ही श्रवण कर लिया था। देखो, बार बार सुनने से, मुहुर मुहुर आप जब सुनते रहते हैं तो आपके जीवन में परिवर्तन आता है। तथापि सप्ताह श्रवण की विधि तो उन्होंने सनकादि, जब ऐसे सनकादि बोलता हूं तो सनक आदि ऋषियों ने ही बताई थी। तो अभी ये हमको प्रश्न उठ जाता है कि ये सप्ताह क्या होता है, सात क्यों, एक महीना क्यों नहीं? आप समझते हैं ना? तो मैं आपसे बताता हूं कि देखो सात चीज है ना, तो आपने सप्तलोक, उद्व सप्तलोक है। ओम भूः, ओम भुवः, ओम स्वः, ओम महा, ओम जनः, ओम तपः, ओम सत्यम परम धीमहि। ये जो सत्यलोक है, और फिर सात चक्र है, मूलाधार स्वाधिष्ठानम मणिपूरकमेव च अनाहतम विशुद्धाज्ञाम षडचक्र विमुच्यते। वेदव्यासी ने छह चक्रों बताए, क्योंकि जो घूमता रहता है उसे चक्र बोलते हैं, और जो स्थित है वो पीठ बोलते हैं। तो वो आपकी जो पीठ है, या means where you do, where do you stay, आप जिधर रहते हैं, आपका जो स्वस्थान है, जैसे चिदाकाश जो आपका स्थान है, तो इसलिए जो सातवीं चीज है उसको सहस्त्रार बोलते हैं। वहां आप रहते हैं, शिव की बैठक है, पीठ बोलते हैं ना ऐसे, तो वो पीठ है, मीन्स बैठने का साधन है, तो वहां जाके आपको आनंद और सुकून मिलता है। तो सौनक जी ने पूछा, सौनक उवाच लोक विग्रह मुक्तस्य नारदस्यास्थिरस्य च विधि श्रवे कुतः प्रीति संयोगः कुत्र तैः सह। सौनक जी ने पूछा, किसको पूछा? सूत जी को पूछा। संसारिक प्रपंच से मुक्त एवं विचारशील नारद जी का सनकादि के साथ संघात कहाँ हुआ था? विधि विधान से श्रवण में उनकी प्रीति कैसे हुई? लोग कभी मुझे मिलते हैं तो ऐसे ही बताए, गुरुजी हमने आपकी वीडियो देखते हैं। ऐसे कभी मैं ट्रेन में जाता हूँ और कोई मिल जाता है तो फिर ऐसे एक बार मैं, मेरा सूरत में ऐसे प्रवचन था, फिर जैसे मैं वो मंदिर से बाहर आया तो फिर एक मित्र ने पूछा कि आपकी कोई यूट्यूब चैनल है क्या? मैंने है। तो बोले मैं आपको सुनता हूँ और मुझे बहुत आनंद आता है। तो यही प्रश्न इधर पूछते हैं कि सनकादिक के साथ संघात कैसे हुए, तो हम, मैं और आपका संघात कैसे हुआ? तो ये नैमिषारण्य में हुआ। मैं ये जो यूट्यूब माता है ना, आप जो सोशल मीडिया है, उसको मैं नैमिषारण्य बताता हूँ। तो एकदा नैमिषारण्य ऋषि सौनकादया, तो हम लोग किधर मिल रहे हैं? ये नैमिषारण्य में हम लोग मिल रहे हैं ऐसा। तो कैसे हुई वो पूछा, तो सूत जी ने बताया। सूत जी ने कहा, अब मैं तुम्हें वह भक्तिपूर्ण कथानक सुनाता हूँ जो सुखदेव जी ने मुझे अपना अनन्य शिष्य जानकर एकांत में सुनाया था। देखो ऐसा, शुकेन मम, ये जो सुखदेव जी थे ना, उन्होंने उसको एकांत में सुनाया था। तो कोई कोई चीज ऐसी होती है कि सबको सुनाने के लोग मुझे पूछते हैं कि गुरुजी आप किधर तक पहुंचे, गुरुजी आपको आत्मा साक्षात्कार हुआ कि नहीं हुआ। तो मैं बताता हूँ, एक काम करना, मुझे बाद में मिलना, फिर मैं आपको बताता हूँ। जब मुझे मिलने के लिए आता है तो मैं उसे एकांत में सुनाता हूँ कि देखो आपको आत्मा साक्षात्कार हुआ। बोलते हैं गुरुजी मैंने नहीं हुआ। तो मैंने देखो आत्मा को आप जानो, स्वयं को जानो, स्वयं को पूजो, आप स्वयं ही परमात्मा है। तो ऐसी कई कई चीजें रहती है एकांत में बताने की होती है। तो ये सुखदेव जी महाराज ने वो सूत जी महाराज को एकांत में सुनाया था। मैं आपको जाहिर में बता रहा हूँ, देखो ऐसा तो क्या है। एक दिन विशालापुरी में वे चारों निर्मल ऋषि सत्संग के लिए आए और वहां उन्होंने नारद जी को देखा। देखो ये जो लोग भ्रमण करते हैं तो ये विशालपुरी में चारों निर्मल ऋषि, ये जो चारों ऋषि थे ना, वो घूमते रहते हैं और उन्होंने नारद जी को देखा और कुमारा ऊंचो, वो कुमार लोगों ने ऐसे सनकादि ने पूछा, कतम ब्रह्म दीनम मुखम, दीन में ऐसे गरीब जैसे बोलते हैं, तो हे ब्राह्मण आपका मुख उदास क्यों हो रहा है, आप चिंतातुर कैसे हो, इतनी जल्दी जल्दी आप कहाँ जा रहे हो और आपका आगमन कहाँ से हो रहा है। इस समय तो आप उस पुरुष के समान व्याकुल जान पड़ते हैं कि जिसका सारा धन लूट गया हो। आप जैसे आपत आसक्ति रहित पुरुषों के लिए यह उचित नहीं है, इसका कारण बताइए। अभी देखो तो ये जो है चित्तम वद कारणम, ये जो है सुखदेव जी महाराज जो है उन्होंने सौनक जी से बताया। और अभी ये जो क्या बता रहे हैं, तो ब्राह्मण आपका मुख उदास क्यों हो रहा है। वो जो सनकादिक ऋषि थे उन्होंने नारद मुनि से पूछा कि चिंतातुर कैसे हो। देखो चिंता करना है ना, वो चिंता चिता समान, तो चिंता में आनंद में रहो, मौज में रहो, हर हाल में खुश रहो। तो ब्राह्मण आपका, और आप कहाँ जा रहे हो, वो जो क्या है को कहाँ जा रहे हो, शांति से बैठो भाई। और आपका आगमन कहाँ से हो रहा है, फ्रॉम कुतः आया था, कहाँ से कहाँ जा रहे हो और कहाँ आ रहे हो। देखो आप कहाँ से आए हो। आप लोग मुझे पूछते हैं कि गुरुजी ये जो मनुष्य का जन्म रहता है तो जीव कहाँ से आता है और कहाँ जाता है। तो देखो जीव का आवागमन होता है मगर आपका आवागमन नहीं होता है। आप जब, आपको जब ब्रह्म स्वरूप हो जाएगा, न मे मृत्यु शंका न मे जाति भेद पिता नैव मे नैव माता न जन्म, बंधु न मित्रम गुरु नैव शिष्य, चिदानंद रूपम शिवो अहम शिवम। आपका जब स्वरूप का ज्ञान हो जाएगा तो न आना है न जाना है। और बोलते हैं व्याकुल जिसका धन लूट लिया है, जो मोहित हो जाता है, जिसका धन लूट लेता है, वो आकुल व्याकुल हो जाता है। इसका कारण बताए नारद जी हुआ, नारद उवाच अहम तो पृथिवीं यातो ज्ञात्वा सर्वोत्तमामति मिति। ये जो बता रहे हैं कि मैं सर्वोत्तम लोक समझकर पृथ्वी में आया था, ये जो थे नारद मुनि थे, वो सर्वोत्तम लोक समझकर पृथ्वी में आए थे। यहाँ पुष्कर, प्रयाग, काशी, गोदावरी, हरिद्वार, कुरुक्षेत्र, श्रीरंग, सेतुबंध आदि कई तीर्थों में इधर उधर विचरता रहा, किंतु मुझे कहीं भी मन को संतोष देने वाली शांति नहीं मिली। इस समय अधर्म से सहायक कलयुग सारी पृथ्वी को पीड़ित कर रहा है। देखो कली नाम, ये जो कलयुग है, तो नारद जी वो बता रहे हैं, किसको बता रहे हैं? सनकादिक ऋषि को बता रहे हैं कि मैं सब जगह पे घूमा। तो ऐसे जैसे किधर नहीं जा सकते तो भीतर जाइए, किधर नहीं जा सकते हैं तो भीतर जाइए। और पीड़ित कर रहे कलयुग में यहाँ अभी सत्य, तप, शौच, दया, दान आदि कुछ भी नहीं है। बेचारे जीव केवल अपना पेट पालने में लगे हैं। वे असत्यभाषी, आलसी, मंदबुद्धि, भाग्यहीन, उपद्रवग्रस्त हो गए हैं। जो साधु संत कहे जाते हैं वे पूरे पाखंडी हो गए। ये कलयुग का लक्षण बता रहे हैं। ऐसा देखने में तो वो विरक्त है, किंतु स्त्री, धन आदि सभी में परिग्रह करते हैं। घरों में स्त्रियों का राज्य है, साले सलाहकार बने हुए हैं। लोभ से लोग कन्या विक्रय करते हैं और स्त्री पुरुष के कलह मचा रहता है। ये जो बात है, हम ये भागवत को पढ़ रहे हैं, इसमें कली का वर्णन है। कली अभी कौन सा समय चल रहा है, तो देखो कली काल है। ऐसे हम लोग जब पूजा पाठ करते हैं उसमें बताते हैं, ओम विष्णु विष्णु श्रीमद् भगवतो महापुरुष से विष्णु राज्ञा कली युगे कली प्रथम चरणे भारतवर्षे जम्बू द्वीपे गोदावरिया उत्तर, ऐसे संकल्प आता है। तो अभी ये काल ऐसा चल रहा है, वो बताने की जरूरत नहीं, आपको खुद को मालूम है। तो भी मैं पढ़ता हूँ, महात्माओं के आश्रम, तीर्थ और नदियों पर ऐसे अन्य लोगों का अधिकार हो गया है। उन्हें दुष्टों से बहुत से देवालय भी नष्ट कर दिए हैं। इस समय यहाँ न कोई योगी है, न कोई सिद्ध है, न ज्ञानी है। अभी तो है, देखो आपको, आप कौन है? आप ये मेरी कथा सुन रहे हैं, मेरी मीन्स भागवत कथा सुन रहे तो आप योगी है। नारद मुनि को तो दिखा न दिखा, मगर मुझे आप दिख रहे हैं ऐसा। तो जैसे कमेंट मैं देखता हूँ ना कितने व्यूज हुए, तो इतने तो योगी है जो सुन रहे हैं ऐसा। न ज्ञानी है, न सत्कर्म करने वाला ही है। ये नॉर्मल बता रहे हैं। ऐसे समझ लो, ऐसे सौ में से एक आदमी अच्छा है तो इससे क्या फर्क पड़ता है। तो जिसे ये व्यूज़ है ना, तो वन मिलियन व्यू हो गया है तो समझना, अभी आप देख रहे हैं ना कितना व्यू होता है, तो कम लोग ऐसे ले। इस कलयुग में सभी देशवासी बाजार में अन्न बेचने लगते हैं, ब्राह्मण लोग पैसा लेकर वेद पढ़ाते हैं, और ये जो भी लोग हैं तो निर्वाह जो करते हैं वो धन के लिए रहता है। तो आज इतना ही रखते हैं। और जैसे ये भागवत का पठन है वो बहुत अच्छा है, मुझे तो बहुत आनंद आता है। आप बोलिए, आप सोचिए कि मुझे भागवत सुनने में आनंद आ रहा है। आनंद में रहो, मौज में रहो, हर हाल में खुश रहो। प्रभु आशीर्वाद दे रहा है और मैं सिर्फ बोल रहा हूँ, आपका शुभ हो, आपका कल्याण हो, आपका मंगल हो। May God bless you. ओम नमः, ओम नमः।